Dosto क्या आप भी इंस्टाग्राम पर अपने अकाउंट को लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं? जैसे ही लॉगिन करने के लिए जाते हो और वहां पर आपको कुछ ऐसा एरर देखने को मिलता है, जैसे कि बराबर में स्क्रीनशॉट आप यहां पर देख सकते हो। इसमें लिखा हुआ है कि पहले आप यहां पर सिक्योरिटी कोड को एंटर करेंगे, उसके बाद ही आपका अकाउंट लॉगिन होगा। लेकिन यहाँ पर आपका जो है सिक्योरिटी कोड नहीं आ रहा है, आपको रिसीव नहीं हो रहा है और इस वजह से आप वहाँ पर सिक्योरिटी कोड को एंटर करके आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, अपने अकाउंट को लॉगिन नहीं कर पा रहे हो। अगर आपकी यही तमाम प्रॉब्लम्स हैं तो इस video के अंदर मैं इसका सॉल्यूशन लेकर के आया हूँ। मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको कोड रिसीव नहीं हो रहा है, वो क्यों नहीं रिसीव हो रहा है और उसको कैसे आप ले सकते हो। ये सारी चीज़ें इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ, आपकी प्रॉब्लम को सोल्व कराने वाला हूँ। video को स्किप करके नहीं देखना है, video को एंड तक देखना है। video स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए, मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं IG help YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी video की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपके इंस्टाग्राम पर आपको जो है कोड रिसीव नहीं हो रहा है, जो नंबर आपने इंस्टाग्राम के अंदर दिया है उस पर कोड नहीं आ रहा है, तो सबसे पहले आपको ये चेक करना है जो मोबाइल नंबर पर वो कह रहा है कि इस मोबाइल नंबर पर हमने कोड को सेंड किया है, वो मोबाइल नंबर कहाँ है। जब हम ये प्रोसेस करते हैं तो वहाँ पर ऊपर में जो है मोबाइल नंबर के लास्ट के चार डिजिट जो है हमें दिखाए जाते हैं, जिसमें ये बताया जाता है कि इस नंबर पर हमने OTP को, कोड को सेंड किया है। अब सबसे पहले आप ये चेक करेंगे कि वो नंबर कहाँ पर है, आप ही के फ़ोन के अंदर है, आपके फैमिली मेम्बर के फ़ोन के अंदर है, या फिर जो है वो फ़ोन खो गया है, वो जो मोबाइल है नंबर जो है वो खो गया है या बंद हो गया है, या उस नंबर के अंदर रिचार्ज है या फिर नहीं है। ये सारी चीज़ें जो हैं आपको चेक करनी है। अगर आपको ऐसा लगता है कि नंबर भी आपके पास है, उसके अंदर रिचार्ज भी है और वो खोया नहीं है, आप ही के पास में चल रहा है वो नंबर, और उसके बाद भी आपको कोड रिसीव नहीं हो रहा है, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, हमने इस पर एक video बनाया है जिसमें हमने आपको बताया है कि किस तरह से आप इस कोड को ले सकते हो। उसका जो लिंक है video का, इसी video के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। उसके अंदर जो प्रोसेस बताया गया है उस प्रोसेस को आप फॉलो करेंगे, उसके बाद में जो है आपको कोड रिसीव हो जाएगा और उसके बाद में आप उस कोड को डाल लेंगे। लेकिन अगर आपके पास में वो नंबर नहीं है तो सबसे पहले तो आप नंबर देखेंगे कहाँ पर है, और अगर उसमें रिचार्ज नहीं है तो रिचार्ज कराएंगे। रिचार्ज करने से हमारा जो है OTP आ जाता है, और अगर रिचार्ज नहीं होता है मोबाइल के अंदर, फ़ोन के अंदर, सिम के अंदर, तो होता क्या है कि हमें OTP receive नहीं होता है। तो ये सारी चीज़ जो है आपको पहले ध्यान करनी है और उसके बाद में अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। जो तरीका मैंने बताया है उस तरीके से सॉल्व करना है। और उस video को भी देखिए जा करके, जो कि मैंने बताया video के डिस्क्रिप्शन में है, उसमें हमने आपको बताया कि कोड रिसीव नहीं हो रहा है तो उसको कैसे ला सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। I hope कि आपको ये video अच्छी लगी होगी। आपको पसंद आई तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।